नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर महिपाल सिंह राठौड़ और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा iter project के एक इंपॉर्टेंट स्टेप के बारे में। रिसेंटली larsen and toubro, जो कि एक भारत की कंपनी है, उसने iter में cryostat का सारा काम पूरा कर लिया है और उसे इंस्टॉल कर दिया गया है। तो iter project क्या है, cryostat क्या होता है, l&T का इससे क्या जुड़ाव है, भारत का इस पूरे प्रोजेक्ट से क्या जुड़ाव है, इन सभी बातों को हम डिस्कस करेंगे। लेकिन अगर आपने अभी तक StudyIQ को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please hit the subscribe button और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आप StudyIQ के कोई भी नोटिफिकेशन को, इंपॉर्टेंट वीडियो को मिस ना करें। अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो मुझे ट्विटर, इंस्टाग्राम या फेसबुक पर इन आईडीज पे फॉलो कर सकते हैं। मेरे सभी लेक्चर्स की अपडेट्स आपको यहाँ मिल जाएंगी और पीडीएफ इस टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड किया जा सकता है। कुछ ही दिन पहले larsen and toubro ने अनाउंस किया कि उन्होंने iter project के लिए cryostat लिड का काम पूरा कर लिया है। और ये पूरा cryostat base क्या होता है और iter project में ये कैसे काम में आएगा, इसकी क्या इंपॉर्टेंस है, ये मैं अभी आपको आगे कुछ फोटोग्राफ्स के माध्यम से समझाऊंगा। लेकिन अभी ये समझिए कि iter project दुनिया के सबसे बड़े न्यूक्लियर इंजीनियरिंग प्रोजेक्ट्स में से एक है और उसमें cryostat का काम हो जाना एक इंपॉर्टेंट माइलस्टोन है और इसमें larsen and toubro का काफी बड़ा रोल है, भारत का काफी बड़ा रोल है। Iter का फुल फॉर्म होता है international thermo nuclear experimental reactor, लेकिन ये पुराना नाम है, अब इसको यूज नहीं किया जाता है, अब इसको iter ही कहते हैं या फिर iter ही कहते हैं। तो ये प्रोजेक्ट कई देश मिलकर चला रहे हैं। ये एक मेगा प्रोजेक्ट है जिसमें nuclear fusion पर रिसर्च हो रहा है। अब न्यूक्लियर फिशन और fusion में क्या फर्क होता है, इस तरह के साइंटिफिक कॉन्सेप्ट्स को अगर आप जानना चाहते हैं तो आप StudyIQ के UPSC स्मार्ट कोर्स को अवेल कीजिए। इसमें science and tech Prashant Dhawan sir के द्वारा बनाया गया है, तो वो आपको इस तरह के सभी डिटेल कॉन्सेप्ट समझाएंगे। और यहाँ पर हिस्ट्री, पॉलिटी जैसे सब्जेक्ट्स मेरे द्वारा कवर किए गए हैं, डॉक्टर गौरव गर्ग सर और StudyIQ के अन्य सभी एजुकेटर्स का इसमें कॉन्ट्रीब्यूशन है। तो इस कोर्स को आप अवेल कर सकते हैं StudyIQ app पर और इस पे ईएमआई ऑप्शंस भी अवेलेबल हैं। तो ये प्रोजेक्ट इस वक्त दुनिया का सबसे बड़ा रिसर्च प्रोजेक्ट है और इसमें अगर हमें सक्सेस हाथ लग जाती है तो ये दुनिया में आने वाले 100 सालों के लिए टेक्नोलॉजी, खास करके एनर्जी टेक्नोलॉजी को पूरी तरह से बदल कर रख देगा। तो iter में एक nuclear fusion reactor बनाया जा रहा है जो कि टोकामैक तरह का रिएक्टर है। रिएक्टर कई प्रकार के होते हैं, उसकी डिटेल में हमें जाने की कोई जरूरत नहीं है। जैसे भारत में आपने अगर कभी नाम सुना हो, कैंडू टाइप रिएक्टर्स लगे हैं कई जगह, तो वैसे ही टोकामैक भी एक प्रकार का न्यूक्लियर रिएक्टर होता है। तो ये रिएक्टर स्थापित किया जा रहा है दक्षिणी फ्रांस के कैडराश नाम की जगह पर। कैडराश जो है ऑलरेडी न्यूक्लियर एनर्जी रिसर्च का एक बहुत बड़ा हब है। iter बनने से पहले भी वहां पर फ्रांस के कई न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस हैं, रिसर्च प्रोजेक्ट चलते रहते हैं, तो उसी फैसिलिटी के पास में ये iter project चल रहा है। ये फैसिलिटी अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, यहाँ पर nuclear fusion स्टार्ट नहीं हुआ है, लेकिन काम 2025 तक पूरा हो जाएगा और तब इसके अंदर fusion एक्सपेरिमेंट्स किए जाएंगे। अब इसके ज्यादा फोटोग्राफ्स इंटरनेट पर अवेलेबल नहीं है क्योंकि ये एक टॉप सीक्रेट फैसिलिटी है, तो जो भी फोटोग्राफ्स उन्हीं के द्वारा रिलीज किए जाते हैं iter के द्वारा, वही मैं आपको दिखा रहा हूं। ये रिएक्टर बनने के बाद कुछ इस प्रकार से नजर आएगा। ये इसका एक क्रॉस सेक्शनल फोटोग्राफ आपको नजर आ रहा है, एक छोटा मॉडल बना हुआ है, उसका पिक्चर है ये। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये वो पूरे रिएक्टर का कोर है, यहाँ पर रिएक्टर काम करेगा। लेकिन जिस असेंबली के अंदर ये रखा गया है, यानी कि ये जो कंटेनर है जिसके अंदर ये पूरा रिएक्टर रखा जाएगा, ये है cryostat. आगे आपको और डिटेल में समझाऊंगा। और यही बनाया है larsen & toubro ने भारत में। iter अगर चालू हो जाता है सक्सेसफुली तो ये दुनिया का पहला इंडस्ट्रियल स्केल fusion reactor बन जाएगा। और अगर ये सक्सेसफुल होता है तो हमारे लिए एक विकल्प आ जाएगा बिजली प्रोड्यूस करने का, जो बिल्कुल साफ सुथरा है, इससे कोई भी हार्मफुल रिएक्टेंट्स नहीं निकलते हैं, इसके जो एंड प्रोडक्ट हैं वो प्रदूषण नहीं करते हैं, सस्ती बिजली बनेगी और इतनी बिजली बनेगी कि आने वाले लाखों सालों के लिए हमको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। हाइपोथेटिकली 2025 टारगेट ईयर है इस रिएक्टर को चालू करने के लिए। एक्सपेरिमेंट्स यहाँ शुरू हो जाएंगे। एक्सपेरिमेंट होगा क्या? fusion रिएक्शन का। तो एक fusion रिएक्शन कुछ इस प्रकार से नजर आता है, ड्यूटीरियम प्लस ट्राइटियम मिलकर बनाते हैं हीलियम और इसके साथ आती है एनर्जी। अब यहां पर जो एंड प्रोडक्ट है, यानी कि एक अल्फा पार्टिकल जो एंड प्रोडक्ट मिल रहा है, वो न्यूक्लियर फिशन के मुकाबले बहुत ही कम पॉल्यूटिंग है। फिशन में जो एंड प्रोडक्ट्स होते हैं वो रेडियो एक्टिव होते हैं और उनका निस्तारण करने के लिए अभी हमारे पास कोई ठोस उपाय नहीं है। दुनिया भर में ज़्यादातर जगह या तो उन्हें गुफाओं में स्टोर किया जा रहा है, या फिर ज़मीन में गाड़ दिया जाता है, या फिर समुद्र में डंप किया जा रहा है। तो iter का सक्सेसफुल होना मानव जाति के भविष्य के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है अगर हमें हमारी एनर्जी रिक्वायरमेंट्स को आने वाले समय में पूरा करना है, क्योंकि जिस प्रकार से आबादी बढ़ रही है, इलेक्ट्रिसिटी यूजेज बढ़ रहा है, तो हमारे जो कन्वेंशनल सोर्सेज हैं, रिसोर्सेज हैं, वो इस डिमांड को सस्टेन नहीं कर पाएंगे। हमें fusion बेस्ड इलेक्ट्रिसिटी की ओर बढ़ना पड़ेगा। तो ये पूरा एक्सपेरिमेंट कई देश मिलकर कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि केवल फ्रांस में ये एक्सपेरिमेंट हो रहा है तो फ्रांस की सरकार ही पैसा दे रही है, जी नहीं। यूरोपियन यूनियन को अगर हम एक गिने तो सात देश हैं जिन्होंने इसमें पैसा लगाया है, अपने संसाधन लगाए हैं, साइंटिस्ट को भेजा है काम करने के लिए। ये सात एंटिटीज हैं, European Union, America, China, India, Japan, Russia और साउथ कोरिया। और ये पूरा प्रोजेक्ट 25 बिलियन डॉलर का है, तो सभी देशों ने मिलकर इसकी फंडिंग करी है, लेकिन मेजर फंडिंग ईयू से आई है, 45% फंडिंग यहाँ से यूरोपियन यूनियन से आ रही है, और जो प्रोजेक्ट की साइट है वो भी फ्रांस में है। इस प्रोजेक्ट की परिकल्पना 1980 के दशक में कर ली गई थी, लेकिन एटीज़ और नाइन्टीज़ में इस पर कुछ भी काम नहीं हुआ ग्राउंड लेवल पर। फाइनली 2005 के आसपास चीज़ें थोड़ी तेज़ी से बढ़नी शुरू हुई, यूरोपियन यूनियन इसको लेकर थोड़ा सिंसियर हुआ, फंडिंग दी गई, काम चालू किया गया, और तभी भारत भी इस प्रोजेक्ट से जुड़ा था 2005 में, और 2010 में ये कैडेराश वाली फैसिलिटी बनना शुरू हो गई थी। तो भारत की तरफ से क्या डिलीवरी करी जाएगी इस प्रोजेक्ट में, भारत की क्या जिम्मेदारियां हैं? तो सबसे पहला है और सबसे बड़ा है cryostat, उसके बाद in wall shielding, cooling water system, cryogenic systems, heating system, diagnostic neutral beam system, power supplies और कुछ डायग्नोस्टिक्स। साथ ही साथ भारत के 107 साइंटिस्ट इस वक्त यहां काम कर रहे हैं। तो भारत क्या डिलीवर कर रहा है, भारत का क्या कंट्रीब्यूशन है iter में, ये आने वाले सालों में काफी इंपॉर्टेंट होगा। क्योंकि देखिए, कि iter कहां पर स्थित है, इस तरह के क्वेश्चन आज से 10 साल पहले पूछे जाते थे और उनका समय अब खत्म हो चुका है। अब क्वेश्चन इनमें से पूछे जाएंगे, तो आपको ये अच्छे से याद होने चाहिए। केवल कैडेराश नाम याद करने कर लेने से अब UPSC के सवाल सॉल्व नहीं होंगे। और याद रखिएगा, इस iter project पर 2016 में UPSC के Prelims में एक क्वेश्चन पूछा जा चुका है। अब भारत का ये कहना है कि एज ऑफ जुलाई 2020 हमने अपनी तरफ से 50% काम प्रोजेक्ट का कर दिया है, जो हमारी जिम्मेदारियां थी उसको हमने 50% पूरा कर दिया है और हमारा काम बिल्कुल ट्रैक पर है। डिस्पाइट द लॉकडाउन सारा काम टाइम पर चल रहा है। तो अब भारत ने अभी जो cryostat डिलीवर किया है ये एग्जैक्टली क्या है, तो जैसा मैंने आपको बताया था पहले ही फोटो में कि ये जो पूरा वेसल है, यानी कि एक कंटेनर है जिसके अंदर रिएक्टर रहेगा, ये है cryostat. तो ये अगर बाहर से आप देखेंगे तो कुछ इस प्रकार का नजर आएगा। इसमें ये इतने सारे छेद क्यों बने हुए हैं, क्योंकि कोई आइसोलेशन के अंदर तो एक्सपेरिमेंट होता नहीं है, उसके अंदर कई सारे इलेक्ट्रिकल सिस्टम्स जाएंगे, डायग्नोस्टिक सिस्टम्स जाएंगे, कूलिंग सिस्टम्स होंगे, तो इनके जाने के अंदर जाने के लिए ये पेनेट्रेशंस रखे गए हैं, ये छेद रखे गए हैं। लेकिन जब ये एक्सपेरिमेंट होगा तो इन सभी छेदों को बंद कर दिया जाएगा और ये पूरा जो कंटेनर है ये वैक्यूम सील्ड होगा और क्रायोजेनिक टेम्परेचर यहाँ मेंटेन किया जाएगा। क्रायोजेनिक टेम्परेचर का मतलब है कि माइनस वन फिफ्टी डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर minus two seventy three degree centigrade तक तापमान यहाँ पर मेंटेन किया जाएगा। तो कुल मिलाकर आप कह सकते हैं कि ये पूरा वेसल एक बहुत बड़ा फ्रिज है, रेफ्रिजरेटर का काम कर रहा है। तो ये बहुत बड़ा रेफ्रिजरेटर fusion रिएक्शन के दौरान बढ़ने वाले तापमान को कंट्रोल में रखेगा, वरना बाहर का तापमान भी अगर बढ़ गया तो दिक्कत हो सकती है। तो कुल मिलाकर इसको सेफली कंडक्ट करने के लिए, इस एक्सपेरिमेंट को सेफली कंडक्ट करने के लिए इस cryostat का सही से काम करना बहुत जरूरी है और ये जिम्मेदारी भारत को दी गई है। और भारत में l&t ने, larsen and toubro ने एक cryostat बनाया है। ये दुनिया का सबसे बड़ा largest high vacuum pressure chamber है। इससे बड़ा दुनिया में कोई pressure chamber, vacuum pressure chamber मौजूद नहीं है। ये कुछ इस प्रकार का नजर आएगा, स्टेनलेस स्टील का पूरी तरह से बना हुआ है। इसके डायमेंशंस हैं 29.4 मीटर डायमीटर में और 29 मीटर इसकी हाइट है। लेकिन आप इसका वजन देखिए, 3850 मैट्रिक टन। इतनी भारी स्टेनलेस स्टील की कोई भी वस्तु दुनिया में मौजूद नहीं है। तो this is the heaviest stainless steel object as of right now. और मुझे ऐसा लगता है कि शायद ये Guinness book of world record में भी शामिल हो सकता है। आई मे बी रॉन्ग, देखते हैं, मेरे ख्याल से हो जाना चाहिए। larsen & toubro इस पूरे cryostat का बेस सेक्शन, लोअर सिलेंडर और अपर सिलेंडर पहले ही फ्रांस भेज चुका है, इंस्टॉल कर चुका है। तो अगर एक मैं रफ स्केच बनाऊं तो जो ये इतना पोर्शन है ये ऑलरेडी जा चुका है और अभी लेटेस्ट जून के महीने में जो पोर्शन भेजा गया है वो है इसका लिड, यानी कि ढक्कन। ये 650 टन का ढक्कन भेजा गया और अब इसको इंस्टॉल किया जाएगा। इसी के साथ cryostat का काम भारत की तरफ से पूरा हो जाएगा। उसके बाद वो सारे जो अंदर के सिस्टम्स हैं, शील्डिंग सिस्टम्स हैं, वो सब चालू किए जाएंगे। आई होप आपको ये लेक्चर इंटरेस्टिंग लगा। Thank you very much for watching this. Have a great day.